जय माँ काली दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। माता काली और बाबा भैरवनाथ की कृपा आप सभी पर बनी रहे। आज मैं आपको बताऊँगी कि माता काली को कौन कौन से भोग सबसे प्रिय हैं और माँ को कौन से भोग देने चाहिए जिससे माँ बहुत जल्दी प्रसन्न होती है। उनकी कृपा दृष्टि आप पर बनती है और माँ उन भोगों को खुश होकर स्वीकारती है। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें ताकि कोई भी पॉइंट आपसे छूट ना जाए, क्योंकि इसमें मैं और भी पॉइंट्स आपको बताऊँगी। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास में सबसे पहले पहुँच सके और आप किसी भी महत्वपूर्ण जानकारी से वंचित ना रह पाए। और <clears throat> शुरू करते हैं हम आज का वीडियो, और तो फिर बाद में। तो देखिए, माँ को प्रिय भोग कौन से हैं वो तो मैं आपको बाद में बताऊँगी। पहले आप ये जान लीजिए कि माँ कैसे प्रसन्न होती है। देखिए, आपने अगर माँ बोला है और आप माँ शब्द, क्योंकि बहुत से बच्चे मुझसे पूछते हैं कमेंट में कि दीदी माँ काली को कौन सा भोग सबसे प्रिय है, माँ को हम कैसे पूजे, माँ का हम क्या भोग दें। तो मैंने पहले भी कई बार वीडियो में बताया है, एक बार यहाँ फिर से आपको एक बार शॉर्ट्स में समझा देती हूँ कि माँ कभी किसी से कोई भोग नहीं मांगती, माँ कभी किसी चीज की मांग नहीं करती। माँ की पूजा का कोई नियम नहीं है। जो नियम है वो माँ ने नहीं बनाए हैं, वो खुद हमारे अपने बनाए हुए हैं। ये पृथ्वी पर माँ को पूजने वाले लोगों ने बनाए हैं, ये नियम माँ ने नहीं बनाए। माँ नहीं कहती कि तुम मेरे नियम में ये करो, माँ नहीं कहती कि तुम मेरे पास में चार घंटे बैठो, माँ नहीं कहती कि तुम सारी रात मेरा बैठ कर जगराता करो। माँ सिर्फ और सिर्फ आपके भाव की भूखी है। वो मैंने पहले भी बताया था और आज फिर से एक बार बता देती हूँ कि माँ आपके भाव की भूखी है। माँ आपसे कभी नहीं मांग करती किसी चीज की, माँ कभी किसी भोग की भी मांग नहीं करती आपसे। आप जो सच्चे दिल से माँ को देते हैं, माँ उसको खुश होकर स्वीकारती है। आप कुछ भी नहीं दें, आपके पास कुछ नहीं है, तो क्या माँ आप पर प्रसन्न नहीं होगी? तो क्या माँ आपसे नाराज हो जाएगी? अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तब भी आप खुश होकर बस माँ के सामने जाकर सच्चे मन से हाथ जोड़कर माथा टेक दें, माँ उसमें खुश हो जाएगी। और बहुत सी एक एक चीज और लोग क्या गलती करते हैं वो मैं यहाँ पर स्पष्ट कर देती हूँ कि आप लोग माँ की सेवा में गलती ये करते हैं कि आप किसी मंदिर पर गए, किसी दरबार में गए, तो वहाँ जाकर आप वचन भर देते हैं कि हे भगवती, मैं तेरे को हमेशा आ, मैं तेरे को रोज ये भोग चढ़ाऊँगा या मैं डेली तेरे दरबार में माथा रखने आऊँगा। आपको वचन कभी नहीं देना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि हम नहीं जा पाते हैं, हम मंदिर में नहीं जा पाते। कई बार ऐसी परिस्थिति हो जाती है कि हम माँ का भोग लेकर नहीं पहुँच पाते। तो माँ तो हमारे वचनों में बंधी हुई वहाँ बैठी है, वो तो हमारी आस में बैठी है कि भाई मेरा बच्चा आएगा, वो भोग देगा और मैं वो भोग खाऊँगी।
है ना? माँ वचन में बैठी है और हम वचन बंद उसको करके आ जाते हैं, लेकिन हमको माँ को कभी वचन बंद नहीं करना चाहिए। आप जाएँ और प्रार्थना ये करें कि हे भगवती, हे माँ जगदम्बे, मैं जब भी तेरे मंदिर में आऊँगा, माथा रखकर जाऊँगा और तेरे लिए मैं ये भोग चढ़ाऊँगा, मैं अपनी श्रद्धा अनुसार तेरे लिए कुछ ना कुछ भोग ज़रूर लेकर के आऊँगा, जब भी तेरे मंदिर में आऊँगा। कभी ये ना कहें कि मैं हमेशा तेरे यहाँ पर आऊँगा, मैं ऐसे करूँगा। नहीं, क्योंकि देखिए कई परिस्थिति ऐसी हो जाती है जिसमें हम नहीं पहुँच पाते हैं मंदिर में। रोज डेली जाने वाले बच्चों के सामने भी कई बार ऐसी समस्याएँ आ जाती हैं कि वो नहीं मंदिर पहुँच पाते हैं। तो उस परिस्थिति में क्या होता है कि माँ जो है वो वचन बंद होकर के वहाँ बैठी हुई है हमारी आस में कि मेरा बच्चा आएगा और हम नहीं पहुँचते, तो वो वचन भंग हो जाता है वहाँ, वो वचन भंग करने वाली बात हो जाती है। तो हमें ऐसा नहीं करना है। अब बात करते हैं माँ के भोग की, माँ का पसंदीदा भोग। तो देखिए, वैसे तो माँ किसी प्रकार का भोग की मांग नहीं करती है, लेकिन आप अगर अपने मन से, सच्चे मन से माँ को भोग चढ़ाते हैं तो आप माँ को लौंग बताशा, पान पेड़ा, सफेद पेड़ा और मीठा पान का भोग लगाइए। आप माँ को अनार चढ़ाइए, आप माँ को नारियल पानी चढ़ाइए, आप माँ को सेब चढ़ाइए। जो भी मौसमी फल हैं, जो भी सीजन पर फल फ्रूट आते हैं, उन फलों को माँ को चढ़ाइए। आप आप माँ को मिठाई का भोग लगाइए, जो आप पर श्रद्धा बने, कोई भी मिठाई का माँ को भोग लगा दीजिए। जो सीजनी फल चल रहे हैं उसमें से किसी भी फल का भोग लगा दीजिए। सच्चे मन से माँ को आप कुछ भी लगा दीजिए, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आपके घर में जो बन रहा है आप उसका माँ को भोग लगा दीजिए, खुश होकर के खाएगी, लेकिन दिल से खिलाइए और वो मन से खाएगी, समझे? तो माँ कभी किसी चीज की मांग नहीं करती है। माँ के भोग के लिए नियम करें अलग अलग तो कोई नियम नहीं है, जैसे आप चाहे वैसे माँ को पूजे, लेकिन दिल से पूजे उनका। एक चीज मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट कर दूं, जो लोग नियमों से पूजा करते हैं ना, उनको जल्दी कृपा प्राप्त नहीं होती। जो दिल से जैसे उनको आती है वैसे वो माँ की पूजा करते हैं, उनको बहुत जल्दी कृपा प्राप्त होती है। नहीं मानते हैं तो देख लीजिए आगे आजमा करके, जो नियम बना करके लोग माँ को पूज रहे हैं उन पर कृपा कम मिलेगी, और जो बिना नियम के उल्टा सीधा जैसा आता है वैसा माँ को पूज रहे हैं, वैसी पूजा कर रहे हैं, भोग दे रहे हैं, उनके हाथ जोड़ रहे हैं, दिन रात बैठ रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, बिना किसी जानकारी के, उनके ऊपर आपको अपार कृपा मिलेगी। ये सत्य है और ये मैंने आजमाई भी है और मैंने देखी है, मेरी देखी वाली चीजें। आप विश्वास करें तो एक बार ऐसा करके देख लीजिए, आपको स्वयं समझ में आ जाएगा। आपने सारी जिंदगी ने अगर नियम से पूजा करिए, एक बार माँ को सच्चे दिल से उल्टा सीधा जैसा है वैसा करके देख लीजिए, मालूम पड़ जाएगी कि वो सालों की पूजा में और दस दिन की पूजा में अंतर मिल जाएगा आपको।
तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अधिक जानकारी के साथ और छोटे छोटे उपायों के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिएगा। और मेरा सेकंड चैनल भी है, kali maa ki beti renu yadav two zero, वो मेरा पर्सनली चैनल है। उस चैनल पर आपको मेरी पर्सनल वीडियोस मिलेंगी, तो आप उस चैनल को भी सपोर्ट करिएगा और आप, आप, आप सभी अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर सदैव ऐसे ही बनाए रखिए। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अधिक जानकारी के साथ। तब तक के लिए सभी को जय माँ काली, हर हर महादेव। और अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो उसके बारे में मेरे को जरूर कमेंट्स में लिख दीजिए, ताकि मैं आपके लिए आपके हिसाब से भी वीडियोस लेकर के आऊँ। वैसे तो मेरे को जो समझ में आता है मैं वो वीडियोस आपके लिए लेकर के आ जाती हूँ। तब तक जय माँ काली, हर हर महादेव।